भारतीय जनता पार्टी पूरे तरीके से जम्मू कश्मीर में, चाहे वो शहरी इलेक्शंस हों, चाहे यहाँ असेंबली के इलेक्शंस हों या पार्लियामेंट के इलेक्शंस हों, हम पूरे तरीके से तैयार हैं। हम चाहते हैं कि यहाँ इलेक्शंस हों, यहाँ चुनी हुई सरकार हो। हमारी सरकार ने भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर जब 370 के ऊपर सुनवाई चल रही थी तो जब वहाँ चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि जम्मू कश्मीर में कब तक इलेक्शंस होंगे, तो सरकार ने वाज़ेह किया है कि इसका फ़ैसला इलेक्शन कमीशन ने लेना है। सरकार इलेक्शन कमीशन वो को वो तमाम सहूलियत जो उसको साजो सामान चाहिए वो उसको प्रोवाइड करेगी, लेकिन इलेक्शन का फ़ैसला इलेक्शन कमीशन ने करना है। BJP तैयार है जम्मू कश्मीर में तमाम इलेक्शंस के। पार्लियामेंट का स्पेशल सेशन बुलाया गया है। बहुत सारा ऐसा सरकारी कामकाज है, बहुत सारे ऐसे बिल्स हैं जो पिछले कई सालों से अटके पड़े हैं। चूँकि पिछली बार अपोजिशन ने पार्लियामेंट चलने नहीं दी, बहुत हंगामा हुआ और उस हंगामे के चलते पार्लियामेंट में बहुत सारे बिल्स जो पेश किए गए थे वो ज़ेर डिस्कशन नहीं आ ला सके। और मुझे लगता है कि ये जो स्पेशल सेशन लाया गया है ये उन तमाम बिल्स पर इसमें डिस्कशंस भी होगी और फिर एक सप्लीमेंट्री बिजनेस भी होता है। कुछ अलग से भी अगर सरकार को लगे कि कोई नया कानून लाना है तो सरकार वो भी ला सकती है। जैसे एक बात चल रही है वन नेशन वन इलेक्शन, कि पूरे मुल्क में एक बार इलेक्शन हो, पार्लियामेंट का भी हो, असेंबली का भी हो। ये बार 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 इलेक्शन ठीक नहीं है। इस किस्म के बिल्स और वुमेन रिजर्वेशन का भी डिस्कशन हो सकता।